राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जय हो चौथ माता की जय, जय हो गणेश जी महाराज की जय। आज हम माही चौथ में सुनी जाने वाली गणेश जी की व्रत कथा सुनेंगे। चौथ की कहानी के साथ में गणेश जी की कहानी जरूर सुननी चाहिए, तभी व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। कहानी सुनने से पहले हमें बोलना चाहिए, सोना की सी चौकी मोतियों का हार, गणेश जी भगवान मेरे जीव का आधार। यह पांच बार बोलना चाहिए, उसके बाद कहानी सुननी चाहिए। जय हो गणेश जी भगवान की। तिलकुटा गणेश चौथ की व्रत कथा। एक बार एक गांव में देवरानी जिठानी रहती थी। जिठानी बहुत पैसे वाली थी, जबकि देवरानी बहुत गरीब थी। देवरानी का पति कमाता नहीं था। देवरानी बड़ी ही समझदार थी। उसने लोक लाज के भय से किसी और के यहाँ कामकाज नहीं किया। वह अपनी जिठानी के यहाँ घर का कामकाज करने लगी। चौका, बर्तन, रोटी, कपड़े सब बनाती, तो बदले में जेठानी उसे कुछ पैसे देती, जिससे उनका गुजर बसर चल रहा था। देवरानी रोज अपनी जिठानी के यहाँ आटा भी छानती थी और जिस कपड़े से वह आटा छानती थी उसे वह घर ले आती थी और उस आटे छानने के कपड़े को पानी में घोलकर आटे के चूरन का पानी अपने पति और बच्चों को पिला देती थी। जिठानी गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह हर महीने की चौथ का व्रत करती थी और चौथ माता और गणेश जी का पूजन करती थी। जब एक दिन देवरानी आटे छानने के कपड़े को पानी में घोलकर अपने पति और बच्चों को पिला रही थी तो जिठानी के बच्चों ने देख लिया। उन्होंने अपनी माँ से इसकी शिकायत कर दी कि माँ, चाची तो रोज हमारा आटा छानने का कपड़ा घर ले जाती है और उसे पानी में घोलकर उस आटे के चूरन का पानी चाचा को और बच्चों को पिलाती है और खुद भी पीती है। तब दूसरे दिन देवरानी जब जिठानी का काम करके घर जाने लगी तो जिठानी ने देवरानी से कहा कि अरे देवरानी, अरे महारानी, मेरे आटे छानने का कपड़ा आज से अब घर पर ही रखकर जाया कर, इसे तू अपने साथ घर लेकर मत जाया कर। तो देवरानी ने ऐसा ही किया। घर आई तो पति ने कहा कि मुझे आटे के चूरन का पानी पिला, बहुत भूख लगी है। तो उसकी पत्नी बोली कि आज भाभी जी ने आटा छानने का कपड़ा घर पर ही रखवा लिया, इसलिए आज मेरे पास आपको और बच्चों को खिलाने के लिए कुछ भी नहीं। उसके पति ने भूखों मरते गुस्से में आकर अपनी पत्नी को लकड़ी से खूब मारा। किस्मत से उस दिन उसका माही गणेश चौथ का व्रत था।
तो न तो वह गणेश जी के और न ही चौथ माता के भोग लगा पाई। वह गणेश भगवान और चौथ माता को स्मरण करके अपने बच्चों के साथ भूखी ही सो गई। अर्धरात्रि को गणेश भगवान देवरानी के घर आए और बोले कि आज तो तिलकुटा चौथ था, न तो तूने मेरे भोग लगाया और न ही तूने भोजन खाया, तू अपने पति और बच्चों के साथ क्यों भूखी सो रही है? तो देवरानी ने भगवान गणेश को पूरी सच्चाई बता दी। तब गणेश भगवान बोले कि पुत्री, आज तिल चौथ थी, सभी लोगों ने मुझे तिल चौथ पर खूब चूरमे के लड्डू बना कर के खिलाए और मैं खूब तिल के व्यंजन खाकर आ रहा हूँ, तो मुझे निमटने जाना है, तो मैं कहाँ निमटूं? देवरानी पहले से ही भूखी थी। पति ने डंडे से उसे खूब मारा था, तो उसके शरीर और हाथ पैरों में दर्द हो रहा था। तो वह गुस्से से बोली कि हे गणेश जी महाराज, जहां आपका मन करे वहां निमट लो, मेरा तो पूरा ही घर खाली पड़ा है। थोड़ी देर बाद गणेश जी निमट निमटा कर आए और फिर से बोले कि हे पुत्री, अब पूछूं कहाँ पर? देवरानी वापस गुस्से से बोली कि हे गजानन जी महाराज, मेरे करम से पोंछ लो, अर्थात मेरे ललाट से पोंछ लो। गणेश जी पोंछ पांच कर जाने लगे तो देवरानी के घर की दहली पर ठोकर मार गए, तो उसका घर महल मालिए में बदल गया। घर में अन्न धन के भंडार भर गए। सुबह जब देवरानी सोकर उठी तो उसने देखा कि वह खुद ऊपर से लेकर नीचे तक सोने चांदी के गहनों से लड़जड़ हो रही थी। उसने रेशमी कीमती वस्त्र पहन रखे थे। उसका घर महल में बदल चुका था। घर में सोने चांदी, हीरे मोती और अन्न धन के भंडार भरे पड़े थे। धन को बटोरते बटोरते उसे सुबह से दोपहर हो गई, तो वह जिठानी के यहाँ चौका बर्तन रोटी आदि करने के लिए नहीं गई। तब जिठानी ने अपने बच्चों को चाची के देखने के लिए भेजा कि देख कर के आओ कि आज तुम्हारी चाची काम पर क्यों नहीं आई। बच्चे जब चाची के घर देखने आए तो उन्होंने देखा उन चाची का घर सुंदर महल में बदल चुका था। घर में अनधन के भंडार भरे पड़े थे और चाची भी ऊपर से लेकर नीचे तक सोने चांदी के गहनों से मंडी पड़ी थी। बच्चे भी नए नए कपड़े पहन रखे थे और नए नए खिलौने से खेल रहे थे और चाचा भी हंस बोल रहे थे। बच्चों ने चाची से कहा कि चाची, माँ तुम्हें काम पर बुला रही है। चाची ने कहा कि बच्चों, अब तो मेरे भी खूब धन हो गया है, आज से मैं काम पर नहीं आऊंगी। बच्चे भागे भागे वापस अपने घर आए और अपनी माँ से बोले कि माँ, चाची तो बहुत अमीर हो गई है, उनका घर तो सुंदर महल में बदल चुका है। चाची तो ऊपर से लेकर नीचे तक सोने चांदी के गहनों से मंडी पड़ी है। बच्चे भी नए नए खिलौने से खेल रहे हैं और चाचा भी हंस बोल रहे हैं। जिठानी ने बच्चों की आधी अधूरी बात सुनी और बिना चप्पल के ही भागी भागी देवरानी के घर आई और पूछने लगी कि अरे देवरानी, तू एक ही रात्रि में इतनी अमीर पैसे वाली कैसे हो गई?
देवरानी बड़ी ही सीधे मन की थी, उसने जिठानी को पूरी सच्चाई बता दी। जिठानी घर आई और उसने निश्चय किया कि अगले साल जब माघ मास की चौथ आएगी तो मैं भी ऐसा ही करूंगी। इस तरह साल भर बाद जब माही तिलकुटा चौथ आई तो जिठानी ने देवरानी की देखा देखी करी और चौथ का व्रत किया और उस दिन उसने भी भोजन नहीं बनाया। थोड़ी देर के बाद जब बच्चों और पति ने भोजन मांगा तो जिठानी ने अपने पति से कहा कि आज मेरा माही चौथ का व्रत है। पिछले साल जो देवरानी के साथ घटना घटित हुई वह अपने पति को सुनाने लगी और बोली कि आप मुझे भी डंडे से मारिए। पति ने कहा कि अरे तू बावली हुई है, तू क्यों मार खाना चाहती है, तू धन की ध्याई हुई है, तुझे किस चीज की कमी है, तू क्यों देखा देखी करती है। वो बेचारी तो दुखी और निर्धन थी, वो तो चौथ माता और गणेश जी का व्रत करती थी, उसके ऊपर तो गणेश भगवान टूटे थे, इसलिए तू देखा देखी मत कर। लेकिन जिठानी पर अपने पति की बात का कोई असर नहीं हुआ। वह जिद करने लगी कि आप मुझे डंडे से मारिए। तो पति ने क्रोधित होकर कपड़े धोने के डंडे से अपनी पत्नी को दो खींच के मारा। जिठानी भी रोती रोती भूखी ही सो गई। अर्धरात्रि में गणेश जी जिठानी के घर आए और बोले कि अरे ओ धन की भूखी, बता मैं कहाँ निमटने जाऊं। तो जिठानी बोली कि हे गणेश भगवान, मेरी देवरानी का तो बहुत छोटा सा मकान था, मेरा तो बहुत बड़ा मकान है, आप चाहे जहाँ निमट लीजिए। फिर थोड़ी देर बाद गणेश जी वापस आए और बोले कि बता पोछूं कहाँ पर। जेठानी फिर से हंसते हुए बोली कि हे गणेश भगवान, मेरी देवरानी का तो बहुत छोटा सा ललाट था, मेरा तो बहुत बड़ा ललाट है, आप मेरे ललाट से पोंछ लीजिए। इस तरह गणेश भगवान ललाट से पोंछ कर चले गए। पूरी रात्रि जेठानी बार बार अपने ललाट पर हाथ लगा लगा कर देखने लगी, लेकिन उसे पूरी रात्रि गीला गीला महसूस होने लगा और बदबू भी आने लगी। जिठानी मन ही मन सोचने लगी कि शायद यह सूख जाएगा तो यह सोने चांदी के आभूषणों में बदल जाएगा। इस तरह पूरी रात्रि निकल गई। सुबह जब जिठानी सोकर उठी तो उसने देखा उसका पूरा घर मलमूत्र से भरा हुआ था। पूरे घर में बदबू आ रही थी और वह स्वयं भी मलमूत्र से भरी हुई थी। तब जेठानी रोती रोती बोली कि हे गणेश जी भगवान, आपने मेरे साथ छल किया। मेरी देवरानी को तो आपने धन दिया और मेरा घर मलमूत्र से भर दिया। तभी आकाशवाणी हुई। गणेश भगवान बोले कि अरे ओ दुष्ट पापिन, तू धन की ध्याई हुई थी, तेरे पास धन की कोई कमी नहीं थी।
धन की भूखी तूने देखा देखी करी। तब जेठानी वापस से हाथ जोड़कर बोली कि हे गणेश जी भगवान, मुझे धन दौलत नहीं चाहिए, आप तो अपनी यह सारी माया समेट लीजिए। तभी वापस आकाशवाणी हुई और गणेश भगवान बोले कि मैं एक शर्त पर ही सारी माया समेटूंगा, जब तू अपने धन में से आधा धन अपनी देवरानी को देगी तभी यह सारी माया समेटूंगा। तुझे कील में से कील और हार में से हार भी देना पड़ेगा। तब जिठानी ने धन में से आधा धन अपनी देवरानी को दे दिया, लेकिन उसके मन में लालच आ गया। उसके पास पुश्तैनी बेशकीमती नौ लड़का सोने का हार था। उसने वह हार आटे की चक्की के नीचे छिपा दिया। भगवान गणेश ने सारी माया देख ली। तब भगवान गणेश ने सारी माया तो समेट ली, लेकिन आटे की चक्की के नीचे एक विषैले सर्प को भेज दिया। जिठानी मन ही मन खुश हो रही थी कि उसने हार में से आधा हिस्सा अपनी देवरानी को नहीं दिया, उसने धन को बचा लिया। थोड़ी देर बाद जिठानी हार निकालने के लिए आटे की चक्की के पास गई। जैसे ही आटे की चक्की के नीचे हाथ डालकर वह हार निकालने लगी कि तभी चक्की के नीचे से एक विषैले सर्प ने फुफकार भरी। जिठानी यह देख कर डर गई। उसने वापस गणेश जी भगवान से प्रार्थना करी कि हे गणेश जी भगवान, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे धन का लालच आ गया था। मैं अब हार में से भी आधा हिस्सा अपनी देवरानी को दूंगी, आप इस सर्प को हटा लीजिए। तब गणेश भगवान की कृपा से वह सर्प भी चुपचाप चला गया। तब जिठानी ने हार में से भी आधा हिस्सा अपनी देवरानी को दिया। हे रिद्धि सिद्धि के दाता, हे गणेश जी महाराज, जैसा आपने जिठानी के साथ किया ऐसा किसी के साथ मत करना। जैसा आपने देवरानी को अन्नधन दिया, उसे उसके व्रत का फल दिया, वैसे सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। इस तरह आज हमने माघ मास की गणेश चौथ व्रत में सुनी जाने वाली गणेश जी की कहानी सुनी। आशा करती हूँ आपको इस कहानी का सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।